Distance between two lines, जैसे दो लाइंस पैरेलल हो सकते हैं या दो लाइंस इंटरसेक्टिंग इस तरह से नॉन पैरेलल हो सकते हैं, जिसको कि एक्सटेंड करने पर ये इंटरसेक्ट हो जाएंगे। तो shortest distance between these two lines, अगर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस देखेंगे ये दोनों लाइन के बीच में, पैरेलल लाइन के बीच में, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही होगा दोनों के बीच में। इस केस में अगर नॉन पैरेलल लाइंस है तो अगर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इसमें देखेंगे तो अगर इसको एक्सटेंड करते हैं तो ये जाकर के इंटरसेक्ट कर जाएगा, जो कि जीरो हो जाएगा। तो ये हो गया non parallel lines, non parallel lines. ये हो गया पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस। तो यहाँ पर d बराबर क्या हो गया, जीरो। यहाँ पर d निकालना है। तो मान लीजिए कि equation of lines a x a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो है और ए वन एक्स जोड़ बी वन वाई जोड़ सी टू बराबर जीरो है। ये दोनों इक्वेशंस पैरेलल लाइंस हैं, क्योंकि इन दोनों में अगर आप देखेंगे तो स्लोप एक ही होगा। इसको लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, बी वा बी वन वाई बराबर minus c one minus a one x. तो y बराबर क्या हो गया, minus a one divided by b one minus c one divided by b one, यहाँ पर x। तो यहाँ पर स्लोप क्या हो गया, minus a one divided by b one. इस केस में उसी तरह से इस फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, y बराबर क्या हो जाएगा, minus a one divided by b one into x minus c two divided by b one. तो यहाँ पर भी स्लोप देख रहे हैं क्या हो, minus a one divided by b one. अब चूंकि स्लोप बराबर है इसलिए दोनों लाइन क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। तो अगर इक्वेशन ऑफ लाइंस इस फॉर्मेट में है तो डिस्टेंस बिटवीन लाइंस क्या हो जाएगा, दोनों लाइंस के बीच का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, c two minus c one mod divided by under root a square plus b square. इस फॉर्मूला से हम जैसे कि दो लाइंस के बीच का डिस्टेंस निकाल सकते हैं। अब मान लीजिए कि लाइन का इक्वेशन, अब सपोज मान लीजिए कि लाइन का इक्वेशन है y equal to m x plus c one. अब चूंकि पैरेलल लाइंस है तो दोनों का इक्वेशन स्लोप क्या होगा, सेम होगा। तो y equal to m x plus c two, ये दोनों लाइन पैरेलल है क्योंकि इन दोनों का स्लोप सेम है। तो इस केस में अगर इक्वेशन ऑफ लाइंस इस फॉर्मेट में दिया हो तो d बराबर क्या हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं क्या, m x minus y plus c one बराबर zero, m x minus y plus c two बराबर जीरो। तो d बराबर क्या हो जाएगा, पिछला फॉर्मूला से हम निकाल सकते हैं, c two minus c one mod divided by under root क्या हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा m square plus minus one के होल स्क्वायर बराबर क्या हो गया mod c two minus c one divided by under root one plus m square. तो ये यह एक जेनरिक फॉर्मूला हो गया और ये एक तरह से स्पेसिफिक हो गया। अगर इक्वेशन ऑफ लाइंस इस फॉर्मेट में दिया हो तो डायरेक्टली हम इसको हम यूज करते हुए निकाल सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल से बनाने का हम कोशिश करते हैं। अब मान लीजिए कि इक्वेशन ऑफ लाइंस है y equal to two x plus three and y equal to two x plus five. तो डिस्टेंस क्या हो गया इन दोनों लाइन के बीच, five minus three mod divided by under root one plus m square कितना है टू के स्क्वायर बराबर क्या हो गया two divided by under root one plus four कितना हो गया फाइव। तो ये डिस्टेंस हो गया इन दोनों के बीच। उसी तरह अगर मान लीजिए इक्वेशन ऑफ लाइंस इस फॉर्मेट में two x plus three y plus seven बराबर zero, two x plus three y plus ten बराबर जीरो, तो इस दोनों लाइन के बीच का डिस्टेंस हम इस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, जो कि क्या हो जाएगा d बराबर mod ten minus seven divided by under root two square plus three square. तो क्या हो गया three divided by under root चार प्लस नौ कितना हो गया थर्टीन, ये हो गया आंसर। इस तरह से इन दोनों फॉर्मूला को यूज करते हुए हम distance between parallel lines निकाल सकते हैं।